स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से अपने YouTube channel medicine review में, जहां आप पाते हैं सभी दवाइयों का रिव्यू। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे himalayapilextablet के बारे में, जो कि पाइल्स यानी बवासीर को सही करने के लिए काफ़ी अच्छी और जानी मानी टैबलेट है। तो दोस्तों आज हम इसी के बारे में सीखेंगे कि इसके क्या क्या यूजेज हैं और इसकी डोज और साइड इफेक्ट क्या रहते हैं। तो इन्हीं सभी बातों के बारे में आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो अगर आप इस himalayapilextablet के बारे में पूरी जानकारी चाहते हैं तो मेरी वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो फ्रेंड्स सबसे पहले बात अगर जो है himalayapilextablet की करें तो इसे जो है हिमालय ड्रग नाम की कंपनी ही बनाती है और इस टैबलेट को जो है बहुत सारी आयुर्वेदिक जड़ी बूटियां मिलाकर बनाया जाता है। इसमें गुगलू छब्बीस एम जी, शिलाजीत बत्तीस एम जी, आंवला बत्तीस एम जी, नीम का बीज चौदह एम जी, दारू हल्दी चौंसठ एम जी, भीमी टाकी बत्तीस एम जी, हरी ताकी बत्तीस एम जी, कचनार बत्तीस एम जी, अमलटास बत्तीस एम जी और नाग केसर छः एम जी दिया होता है, जिनसे मिलाकर यह pilex tablet बनाई जाती है। इसकी एम आर पी की बात करें तो ये आपको साठ गोली की डिब्बी एक सौ पच्चीस रुपये में किसी भी मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाती है। तो दोस्तों अब जानते हैं इसके यूजेस के बारे में। तो फ्रेंड इसका मुख्यतः उपयोग जो है बवासीर को सही करने के लिए किया जाता है। बवासीर के बारे में थोड़ी जानकारी लें तो मल द्वार के अंतिम भाग की शिराओं के सूजने, फूलने अथवा बढ़ जाने को बवासीर कहते हैं। इसी फूली हुई मलद्वार को मस्सा भी कहा जाता है। इसका आकार कभी तो मटर के दाने के बराबर होता है या फिर अधिक फूली हुई मस्सों का आकार जो है मटर के दाने से भी बड़ा हो सकता है। बवासीर में जो है कभी तो एक ही मस्सा होता है और कभी एक से अधिक मस्से बाहर की ओर आपस में जुड़े हुए दिखाई देते हैं। तो दोस्तों क्या होता है कि बवासीर भी दो प्रकार की होती है, खूनी बवासीर और वादी बवासीर। खूनी पाइल्स में जो है खून की समस्या होती है और दर्द होता है, और वादी पाइल्स में दर्द जो है बहुत ही ज़्यादा होता है और जो मस्से होते हैं वो बाहर की ओर निकल आते हैं, जिससे कि काफ़ी दर्द का अनुभव होता है। दोस्तों अगर पाइल्स का इलाज जो है शुरुआती दौर में कर लिया जाए तो उसे ठीक करने, ठीक होने के जो है चांस बहुत ही ज़्यादा होते हैं, और अगर ये पाइल्स जो है गंभीर रूप ले लेती है तो इसका ठीक होना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। शुरुआती दौर में जो है pilex tablet जो है इस पाइल्स को ठीक किया जा सकता है। तो फिर नॉर्मली आपने देखा होगा कि लोगों को जब पाइल्स की शिकायत होती है तो वो मेडिकल स्टोर पे जाकर जो है दवाइयाँ खरीद लेते हैं और दवाइयाँ खाते हैं। तो उस दौरान उनकी पाइल्स की जो समस्या होती है वो गंभीर रूप ले लेती है, जिसके बाद उसे ठीक कर पाना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। तो अगर आप शुरुआती लक्षणों में जो है पाइल्स टेबलेट लेते हैं पाइलेक्स, तो आपकी जो पाइल्स की समस्या बहुत ही जल्दी सही हो जाती है। तो दोस्तों अब जानते हैं इसकी डोज के बारे में कि इसकी डोज जो है कितनी मात्रा में दी जाती है। तो दोस्तों अगर आप अडल्ट हैं तो आपको जो है इसकी दो दो गोली सुबह शाम खाना खाने के बाद में आप ले सकते हैं। अगर आपको जो है गंभीर पाइल्स है, बहुत ज़्यादा दर्द होता है या बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होती है, तो आप इसकी खुराक को बढ़ाकर जो है दो दो गोली सुबह दोपहर शाम तीन बार ले सकते हैं। अगर शुरुआती दौर है तो आप दो दो गोली ही लें। साथ ही अगर कोई बच्चा है जो 10 से 12 साल का है और उसे पाइल्स की समस्या हो गई है तो उसे जो है एक एक गोली सुबह शाम दे सकते हैं। गंभीर लक्षण होने पर इसकी डोज बढ़ाकर एक एक गोली सुबह दोपहर शाम तीन बार कर सकते हैं। दोस्तों इसकी डोज के बारे में ज़्यादा जानकारी के लिए आप अपने डॉक्टर की सलाह भी ले सकते हैं। तो दोस्तों अब वीडियो को लास्ट में जानते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में। तो दोस्तों हमें इसके साइड इफेक्ट बहुत ही कम देखने को मिलते हैं, क्योंकि यह एक आयुर्वेदिक टेबलेट है, इसलिए हमें इसके साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलते हैं। फिर भी अगर आप जो है अगर pilex tablet ले रहे हैं तो अगर आपको कोई साइड इफेक्ट दिखाई देता है तो इसको लेना बंद कर दें और अपने डॉक्टर की सलाह लें, जहां से आपको फर्दर ट्रीटमेंट दिया जा सके। तो दोस्तों ये था हमारा himalayapilextablet का रिव्यू। अगर आप इससे जुड़ी और भी कोई जानकारी चाहते हैं तो मुझे कमेंट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, और अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो आज की वीडियो में इतना ही। तो थैंक्स फ्रेंड्स एंड वंदे मातरम।